Bhai Dooj 2023 date. Bhai Dooj 2023 में कब? 14 या 15 नवंबर जाने भाई दूज ही सही डेट। Bhai Dooj 2023 डेट। भाई दूज का पर्व भाई बहन के पवित्र रिश्ते है प्रतीक है। कार्तिक मास में मनाया जाने वाला ये पर्व दिवाली के दूसरे दिन आता है। आइए जानते हैं साल 2023 में किस दिन पड़ेगा भाई दूज। Bhai Dooj 2023 डेट। भाई दूज का पर्व कार्तिक मास में दिवाली के बाद मनाया जाता है। कार्तिक मास में हिंदू धर्म में बहुत से त्योहार पड़ते हैं। डॉट करवा चौथ, धनतेरस, दिवाली, छठ पूजा आदि। इसी मास में भाई दूज का पर्व भी पड़ता है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। भाई दूज को यम द्वितीया भी कहा जाता है। साल 2023 में किस दिन मनाई जाएगा भाई दूज का पर्व, आइए जानते हैं। भाई दूज भाई बहन का पवित्र त्योहार है। इस दिन बहनें अपने भाइयों को टीका करती हैं और उनकी लंबी उम्र की कामना करती है। साल 2023 में भाई दूज 15 नवंबर के दिन मनाया जाएगा। भाई दूज की सही डेट। भाई दूज का पर्व 15 नवंबर 2023 बुधवार के दिन मनाया जाएगा। कार्तिक मास की द्वितीया तिथि 14 नवंबर दोपहर दो दशमलव तीन छह मिनट से शुरू हो जाएगी। वहीं कार्तिक मास की द्वितीया तिथि का समापन 15 नवंबर को एक दशमलव चार सात मिनट पर होगा। इस लिहाज से आप दोनों ही दिन भाई दूज का पर्व मना सकते हैं। 14 नवंबर को दोपहर के बाद से आप टीका कर सकते हैं। ये पर्व भाई बहन के पवित्र रिश्ते का प्रतीक है। इस दिन भाई अपने बहन के पास जाकर टीका करवाते हैं। कैसे करें भाई दूज पर पूजा? कैसे करें भाई दूज पर पूजा? भाई दूज पर बहनें अपने भाइयों को टीका लगाती है। टीका लगाने के बाद भाई की आरती उतारती है। ऐसा माना जाता है कि कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि पर यमुना जी ने यमराज को अपने घर पर टीका किया और भोजन कराया था और इसी पूजा के बाद यमराज को सुख की प्राप्ति हुई। तभी से भाई दूज मनाने की परंपरा चली आ रही है। इसीलिए इस दिन को यम द्वितीया के नाम से भी जाना जाता है। कैसे करें भाई दूज पर पूजा? भाई दूज पर बहनें अपने भाइयों को टीका लगाती है। टीका लगाने के बाद भाई की आरती उतारती है।
ऐसा माना जाता है कि कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि पर यमुना जी ने यमराज को अपने घर पर टीका किया और भोजन कराया था और इसी पूजा के बाद यमराज को सुख की प्राप्ति हुई। तभी से भाई दूज मनाने की परंपरा चली आ रही है। इसीलिए इस दिन को यम द्वितीया के नाम से भी जाना जाता है। भैया दूज की कहानी। भैया दूज का पर्व कार्तिक शुक्ल पक्ष की द्वितीया को मनाया जाता है। इस पर्व का प्रमुख लक्ष्य भाई बहन के पावन संबंध तथा प्रेम भाव की स्थापना करना है। भैया दूज के दिन बहिनें भाई को तिलक लगाकर उनके स्वस्थ तथा दीर्घायु होने की मंगल कामना करती है। भैया दूज के दिन भाई को बहन के घर नहाना चाहिए। भाई को भोजन कराकर तिलक लगाकर गोला देना चाहिए। इस दिन भाई को भोजन में चावल खिलाने चाहिए। इस दिन भाई का बहन के घर भोजन करने का विशेष महत्व है। चाहे बहन चचेरी, ममेरी या धर्म की ही क्यों न हो। भाई भोजन आदि के पश्चात बहन से तिलक करवाते हैं और बहनों को वस्त्राभूषण आदि उपहार स्वरूप देते हैं। भैया दूज की कहानी। एक बहन के साथ भाई थे। वह उन्हें बहुत प्यारी थी। उसका पति अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था, जिसके होने पर की गई मनौतियों को पूरा न करने से देवता अप्रसन्न थे। क्रुद्ध होकर देवताओं ने पुत्र तथा पुत्रवधू को मार डालने का निर्णय किया। उस बहन को किसी तरह इसका पता चल गया। उसने भावी जीवन में आने वाली दोहखों की कल्पना करके उपचार के तरीके सोचकर अपने भाइयों से ससुराल जाने की जिद की। यद्यपि वे बिना बुलाए नहीं भेजना चाहते थे, पर बहन के न मानने पर पर डोली सजा कर भेज दी। उसने अपने पास दूध, मांस तथा ओढ़नी रख दी। थोड़ी दूर जाने पर देवताओं के प्रकोप से डोली का रास्ता सांप ने रोक लिया। बहन तुरंत दूध सांप के सामने रखकर आगे बढ़ गई। थोड़ी दूर और आगे जाने पर उस पर शेर झपटा तो उसने मांस फेंक दिया। शेर मांस में रुचि लेने लगा और कहार डोली लेकर आगे बढ़ गए। रास्ते में यमुना जी थी, जो ही कहार डोली को यमुना से पार करने लगे, यमुना ऊंची लहरें उठाकर डोली को आत्मसात करने लगी। बहन ने ओढ़नी समर्पित कर यमुना की लहरों को शांत कर दिया। नववधू को बिना बुलाए घर पधारी पाकर ससुराल वाले आश्चर्य में पड़ गए। बहन ने आदेश दिया कि उसके गृह प्रवेश के लिए घर के पिछवाड़े फूलों का दरवाजा बनवाया जाए। दरवाजा बना।
ज्यों ही वह पार करने लगी, द्वार उस पर गिर पड़ा। फूलों का द्वार होने के कारण चोट न आ पाई। घर में प्रवेश करके उसने सबसे पहले स्वयं खाना खाने का हट किया। खाना खाने लगी तो खाने में सुच्चा कांटा मिला जिसको उसने डिबिया में सहेज लिया। शाम को घूमने का समय आया तो सबसे पहले उसने ही जूता पहना। जूते में काला बिच्छू था। उसने वह भी उसी डिबिया में सहेज कर रख लिया। रात हुई तो उसने फिर जिद्द की कि पहले मैं ही सोऊंगी। बहू का हर काम के लिए पहला करना यद्यपि किसी को अच्छा नहीं लग रहा था, पर परिस्थितिवश सब हो रहा था। सोने के कमरे में उसे काला नाग मिला। उसने उसे भी मार कर सहेज लिया, फिर पति को शैया पर सुलाया। इतना सब करने के पश्चात उसने अपनी सास को डिबिया खोलकर सुच्चा कांटा, बिच्छू तथा सांप दिखाकर कहा, मैंने तुम्हें पुत्रवती किया है, अर्थात स्वयं कष्ट सहकर तुम्हारे पुत्र के जीवन की रक्षा करके अपने सुहाग को नया जीवन दिया है। ये सब कष्ट देवताओं के रुष्ट हो जाने के कारण उठाने पड़े हैं। भविष्य में कभी मनौती मानकर पूरा करना न भूलना। इतना कहकर सात भाइयों की परम प्यारी बहन भाइयों के साथ पीहर लौट गई और सास ने देवी देवताओं का पूजन करके भाई बहनों के प्रेम की प्रशंसा तथा उनके सुखी होने का आशीष दिया।